हेलो फ्रेंड, नमस्कार। desi kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे बचे हुए चावलों से fried rice. देखिए शुरू करते हैं। हमने दो चम्मच tomato ketchup, दो चम्मच soya sauce, एक medium size का tamatar, दो चम्मच white vinegar, एक medium size का लंबा कटा हुआ प्याज, इसमें दो हरी मिर्च, अदरक और लहसुन जो हमने बारीक बारीक काट लिया है, और कटा हुआ हरा धनिया। चलिए फ्रेंड, अब शुरू करते हैं इसको बनाना। कढ़ाई में हम दो चम्मच desi ghee डालेंगे। घी हमारा गर्म हो गया। अब इसमें हम डालते हैं लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। इसको हल्का सा भून लेंगे। देखिए फ्रेंड, हमें लहसुन को ज़्यादा नहीं भूनना। अब हम इसमें डालते हैं लंबा कटा हुआ प्याज, जो हमने लंबा काट के रखा हुआ है। हम प्याज को ज़्यादा नहीं भूनेंगे, इसको भी हम हल्का ही भूनेंगे। देखिए प्याज हमारा हो चुका। अब इसमें हम डालते हैं tamatar. tamatar को भी हम सॉफ्ट कर लेंगे। स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर। अब हम इसको अच्छे से चला लेंगे। देखिए फ्रेंड, tamatar हमारे हल्के से सॉफ्ट हो चुके। अब इसमें हम डालते हैं white vinegar, soya sauce, और अब हम इसमें डालेंगे tomato ketchup. अब एक उबाल आने तक हम इसको पका लेंगे। देखिए इसमें उबाल आ गया है। अब हम डालते हैं इसमें जो हमारे उबले हुए चावल रखे हुए हैं। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। आधा चम्मच डालेंगे हम इसमें किचन किंग मसाला, और अब डाल देंगे इसमें हरा धनिया। अब अच्छे से इसको मिलाते हैं।
देखिए फ्रेंड, fried rice हमारे बनकर हो गए हैं तैयार। अब इन्हें निकालते हैं एक बाउल में। अगर फ्रेंड हमारा ये चैनल आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। और वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके बताएँ।